नमस्कार दोस्तों, कई बार देखा होगा दोस्तों आपने व्हाट्सएप पर किसी की फ़ोटो लगी होती है स्टेटस के अंदर जिसके ऊपर गाना चल रहा होता है, जो एक छोटी सी क्लिप बनाई जाती है जिसके ऊपर उसकी फ़ोटो एनिमेशन करती है और उसके ऊपर पीछे बैकग्राउंड में उसका गाना चल रहा होता है। तो दोस्तों अगर आप भी ऐसी फ़ोटो बनाना चाहते हो जिसके ऊपर गाना चले तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि किस प्रकार आप अपनी फ़ोटो के ऊपर गाना लगा सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले दोस्तों आपको इसके लिए एक kinemaster एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी जो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। आप प्ले स्टोर पे जाके सर्च कर लेना, आपके सामने ये kinemaster ओपन जो एप्लीकेशन है वो आ जाएगी। उसे इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है और फिर आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे रेशियो चूज़ करना है सोलह बाई नाइन और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके मोबाइल फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाएगी, जहाँ पर आपकी जो photo है, जिस photo पे आप गाना लगाना चाहते हो उस photo को यहाँ पे सिलेक्ट करके आपको जिस तरह यहाँ पे नीचे टाइमलाइन पे ले आना है। ठीक है दोस्तों, अब इस photo पे गाना लगाने के लिए इसका टाइमिंग थोड़ा हमें बढ़ाना होगा, यानी कि photo की लेंथ थोड़ी बड़ी करनी होगी। तो आप इस photo पे क्लिक करके जो आपको नीचे टाइमलाइन दिखाई दे रही है इसको राइट साइड की अंगूठे से खींच लेना, तो उसका टाइम आप जितना सिलेक्ट करना चाहो, जैसे 10 सेकंड 15 सेकंड, ठीक आप इसी प्रकार से इसको खींच के इसको 10 से 15 सेकंड कर सकते हैं, 1 मिनट कर सकते हैं। तो आपको इसको थोड़ा इसकी लेंथ बढ़ा लेनी है। ठीक है दोस्तों, अब आपकी ये photo लगी। अब इसको ओके करने के बाद अब आपको जो गाना लगाना है वो आपके मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड किया हुआ है तो ठीक है, नहीं फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन में पहले उस गाने को डाउनलोड कर लेना और म्यूजिक पे क्लिक करोगे तो यानी कि ऑडियो पे क्लिक करोगे तो आपके सामने वो गाने के ऑप्शन आ जाएंगे। जो भी आपका कोई भी ट्यून है, कोई गाना है जो आप जिस फोल्डर में पड़ा है आपके मोबाइल फ़ोन में, आप उस फोल्डर को यहाँ पे चूज़ करोगे और यहाँ पे उस गाने पे सिलेक्ट क्लिक करोगे तो आपके सामने प्लस का आइकॉन आ जाएगा। तो यहाँ पे आप इसको प्ले करके भी देख सकते हो भाई आपका गाना है या नहीं है। अगर सही है तो आपको सिर्फ प्लस आइकॉन पे क्लिक करना है। जैसे आप प्लस आइकॉन पे क्लिक करोगे तो नीचे आपको टाइम टाइमलाइन में यानी कि photo के नीचे ये गाना आ गया है। अब दोस्तों ये गाना जो गाने की लेंथ है वो ज़्यादा है, यानी कि हमारी photo छोटी है, तो इस गाने की लेंथ को हम छोटा कैसे करेंगे तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको जो नीचे की टाइमलाइन है, जो गाने की टाइमलाइन है, जो थोड़ी लेंथ जिसकी लंबी दिखाई दे रही है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ये देखिए कितनी लंबी है। अब इसको आप शॉर्ट करना है, यानी कि जितना photo है उतना ही गाना चले, बाकी का ना चले। तो इसके लिए आपको यहाँ पे इस पे पहले टाइमलाइन पे क्लिक क्लिक करना है, जो ऑडियो की है उस पर उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लूप का। लूप को आपको ऑन करना है, फिर एम लूप और लूप टू एंड को भी ऑन कर देना है। जैसे आप इसको ऑन करोगे तो आपकी जो photo का साइज़ है उतना ही आपका म्यूजिक यहाँ पे रह जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आपका जो photo के ऊपर गाना लग गया है, आप इसे यहाँ से सेव कर लेना। सेव करने के बाद आपको इसको अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड यानी कि जो यहाँ से सेव कर लेना kinemaster से, जो आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। सेव करने के लिए दोस्तों आपको ऊपर राइट साइड कॉर्नर में जो बटन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करो। उस पर क्लिक करने के बाद सेव एज वीडियो पे क्लिक करोगे। अब आपके सामने अगर आपने kinemaster का प्रो वर्जन नहीं ले रखा तो आपके सामने ये पॉपअप आएगा, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको यहाँ पे इसको स्किप कर देना है। पर फ़र्क ये होगा दोस्तों, आपको जो photo है photo के ऊपर kinemaster का लोगो बन के आएगा अगर आप इसका फ्री वर्जन यूज़ करोगे। अगर आप इसका पेड वर्जन यूज़ करोगे तो इसके ऊपर आपका कोई भी kinemaster का लोगो देखने को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से आप अपने किसी भी photo के ऊपर आसानी से कोई भी सॉन्ग यानी कि कोई भी गाना आसानी से लगा सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो photo सेव होगी उसको प्ले करके जैसे देखोगे तो आपके सामने ये photo दिखाई देगी, बैकग्राउंड में उसके इसका जो गाना आपने अभी लगाया है वो गाना चलता रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपनी किसी भी photo के ऊपर आसानी से गाना लगा सकते हो। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो पसंद आई है, इसे लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको आगे भी ऐसी जानकारी मिलती रहे।